अगर हम कोई cashback coupon add करना चाहते हैं तो उसके लिए हमें पाचवा नमबर है your product वहाँ पे क्लिक करना होगा इस menu पे क्लिक करने से यह menu open होगा जहाँ पे हम last वाला option है पाचवा नमबर coupons वहाँ पे हम क्लिक करेंगे वहाँ पे क्लिक करने से हमारा जितने भी पूराने coupons होगे वह सब शोग करेंगे जिसमें इसा active होंगे वह सब एक साथ होंगे इन active सब साथ में होगे और जतने हम delete कर चुके है उसकी history भी शोग करेंगा अभी हम add coupon करते हैं जो नीचे सब से नीचे option आ रहा है red color में add coupon वहाँ पे क्लिक करने से इसा open होगा यहाँ पे हम coupon का title हम देंग 7 अभी मैं fix amount कर रखता हूं मैं 50 rupees का amount रखता हूं और यहाँ पे हम coupon का limit set करेंगे यह coupon कितने लोग use कर सकते हैं मैं अभी 10th number set कर दा हूं और यहाँ पे हम date set करेंगे पांच तारिक से लेके 12 तारिक तक यह coupon चलेगा वैसा हम save करते हैं और save हो चुका है यहाँ पे सब history कुपन आ चुका है वहाँ पर usage limit 10 है कि 10 बारी यूज हो सकता है totally 10 customer यूज कर सकते हैं उससे जयता नहीं होगा यूज start date है 5 July और end date है 12 July यहाँ पे आप जो switch यहाँ पे दिया है वहाँ से आप active और inactive कर सकते हैं और नीचे बटन दिया है delete का वहाँ से आप delete कर सकते हैं और यह coupon आप WhatsApp पे share भी कर सकते हैं